गांव में कहावत कही जाती है कि खिसियानी बिल्ली खंभा नोचे। किसी इमारत के गिरा देने से कोई कंगाल नहीं होता। आप हमें माफिया कह लो, वो गरीब जिनके हम सहारा बनते हैं वो हमें अपना मसीहा मान के चलता है। हम बिना मजहबो मिल्लत की परवाह किए, बिना जाति और बिना धर्म की पूछे, अगर कोई सताया हुआ इंसान आया तो इंसानियत के नाम पर उसके साथ खड़े होते हैं। सवा लाख वोटों से गाजीपुर की जनता ने उन्हें पराजित कर दिया। अब उस पराजय का बदला ले रहे हैं। आप बदला ले, समय आपका भी आने वाला है, परीक्षा फिर आपको भी देनी है और उस परीक्षा में घबराहट इसी बात की है। और बात सुनिए, ऐसा तो बेशर्म हमने दुनिया में नहीं देखा। हम अपनी कलम से अपनी फाइल पे अपना मुकदमा वापस लेने का आदेश लिखते हैं और अपने आप को हम मिस्टर क्लीन घोषित करते हैं और आपके ऊपर झूठे मुकदमे लाद करके हम आपको माफिया बनाते हैं। सिर्फ मुसलमानों के ऊपर ऐसा हो रहा है, ये अर्ध सत्य है। पूरा सत्य ये है कि समाज के हर दबे कुचले गरीब और बेसहारा लोगों पर इस तरह का अत्याचार हो रहा है।
Pal Pal News से मैं हूं आपके साथ Nadeem Akram. उत्तर प्रदेश सरकार दावे बड़े बड़े कर रही है और उन दावों की असलियत तब जाकर के पता लगती है जब ग्राउंड लेवल पर उतरा जाए। लगातार लोग सवाल कर रहे हैं उत्तर प्रदेश सरकार को लेकर के, सवाल खड़े भी हो रहे हैं, पर उत्तर प्रदेश सरकार किसी की सुनना नहीं चाहती। उत्तर प्रदेश में क्या कुछ हो रहा है, इन्हीं सब मुद्दों को लेकर के आज मेरे साथ गाजीपुर से लोकसभा सांसद Afzal Ansari साहब मौजूद हैं। मैं आपसे जानना चाहूंगा, क्योंकि उत्तर प्रदेश सरकार ने अपने चार साल का जश्न बड़े धूमधाम से मनाया, लोगों को मीडिया प्रचार प्रसार भी किया गया, आप कितने नंबर देते हैं योगी सरकार के चार साल के कार्यकाल को?
देखिए, मेरा अपना मानना है कि ये जो सरकार है ये अभी इस चार साल के कार्यकाल में प्रत्येक वर्ष पूरा होने पर जश्न मनाती रही है और ये खुद ही अपनी कॉपी लिखते हैं और खुद ही एग्जामिनर की हैसियत से कॉपी जांच के और नंबर भी दे देते हैं। इसमें कभी <laughs> किसी दूसरे को कॉपी जांचने का अवसर नहीं मिला। और लोकतंत्र की व्यवस्था में पाँच साल के लिए जब जनता चुन करके किसी को अवसर दे देती है तो फिर पाँच साल तक वो लोग अपनी टीम के साथ अपनी योजनाएं तैयार करते हैं, अपने एजेंडे और उसकी प्राथमिकताएं और उस पर फिर काम करते हैं। तो योगी जी ने जो अपने योजनाएं या जो अपने एजेंडे तय किए, उनके ऊपर जो प्राथमिकताएं हैं वो सब देख रहा है। इनकी प्राथमिकताओं में जो कुछ है और जो कुछ वो कर रहे हैं, वो अपने क्रियाकलापों के लिए खुद ही अपनी कापी जांच रहे हैं और खुद ही नंबर दे रहे हैं और आप लोगों के मीडिया के माध्यम से, बड़े-बड़े विज्ञापनों के माध्यम से उसका खूब ढिंढोरा पीटा जा रहा है, खूब उसको जश्न के रूप में मनाया जा रहा है। अब समय आने वाला है, चार साल पूरा हो गया, अब रोज एक दिन घट रहा, चक्र उल्टा शुरू हो गया। अब आगे आने वाले समय में कापी, इस सरकार की कापी इस सरकार में के लोग नहीं जांचेंगे और मीडिया भी नहीं जांचेगी, अब इसकी कापी जांचेगी जनता। और जब जनता जांचेगी तो वो सही नंबर दे देगी कि आखिर इस सरकार ने पांच साल में इसकी प्राथमिकताएं क्या थी, इसने काम क्या किए, और उसके हिसाब से इनको नंबर मिलेगा। अभी तो अपना ही पर्चा तैयार किया, अपने ही कापी लिख दी और अपने ही नंबर दे के सौ में सौ डिक्टेंशन है, पीठ अपनी थपथपा लिया और बहुत कामयाब सरकार है। इंतजार कीजिए, अब तो ये शुरू हो गया साल। अब इस साल में अभी तीन सौ पैंसठ दिन था, तीन दिन पहले, अब चौंसठ हुआ, तिरसठ हुआ, आज तीन सौ बासठ दिन बचा, कल तीन सौ साठ दिन बचेगा, घटता जाएगा। अब कापी जनता जांचेगी और जब कापी जनता जांचेगी तभी असलियत का पता चलेगा।
उल्टा चक्र यानी कि योगी सरकार के लिए शुरू हो चुका है, क्योंकि योगी सरकार के चार साल के कार्यकाल को उठा करके देखा जाए, महिलाओं के ऊपर अत्याचार नहीं रोक पाई, पर एक यूपी पुलिस डाटा देती है, लोगों के सामने सार्वजनिक करती है कि हमारे चार साल के राज में जो है हमने क्राइम रेशियो को बहुत कम कर दिया है, ठोको नीति के तहत हमने इतना लोगों को ठोका है कि अपराधी के दिलों में योगी सरकार का खौफ बैठ गया है। ये किस तरीके की कार्रवाई हो रही है कि आए दिन खबरें वही हैं, जगह बदल जाती है?
यही उनकी अपनी नीति है, यही उनके प्रोग्राम है, यही उनकी सोच है। सदन में भी माननीय मुख्यमंत्री जी इस बात का ऐलान करते हैं। तो देखने में आ रहा कि पहली बार ऐसी सिचुएशन है कि जनप्रतिनिधियों की कहीं सुनवाई नहीं है और <laughs> जो नौकरशाह हैं उनके चिराग जल रहे हैं, उनके इशारे पे ही सारी व्यवस्था चल रही है। लूट का साम्राज्य है उत्तर प्रदेश। बेईमानी, घूसखोरी, थाना हो, तहसील हो, विकासखंड मुख्यालय हो, जिला मुख्यालय हो, हर जगह बिना काम की पैसा लिए कोई काम नहीं, जायज काम भी बिना पैसा लिए नहीं, और नाजायज काम अगर पैसे के साथ दे दिया जाए तो नाजायज काम जायज काम से भी पहले कर दिया जाएगा। गड्डी कितनी मोटी है, अंधेर मचा हुआ है, कानून व्यवस्था बुरी तरह से ध्वस्त हो चुकी है। हां, जरूर है कि जिस तरह से अपराधी और अपराधियों के गिरोह संगठित गिरोह काम करते हैं, उस तरह से आज इस राज्य में व्यवस्था संभालने वाली जो टीम है वो उसी तरह से योजना बना लेती है। किसी को चिन्हित कर लेगी कि इसको जो है हम सूचीबद्ध अपराधी डिक्लेयर करेंगे, नाम तय कर लेगी कि इस पर हम इनाम घोषित करेंगे, और ये भी तय कर लेगी कि हम जिस, जिस दिन इसे पकड़ेंगे इसे घुटने के नीचे गोली मार के पकड़ेंगे कि कमर से ऊपर गोली मार के पकड़ेंगे, इसके छाती में गोली मार देंगे या <laughs> अपने में भी सारे लोग पहले से तैयार हैं पट्टी बनवाने के लिए कि मुठभेड़ में हम आज ही हम अभी ये खबर पढ़ रहे थे, एक कोई मुठभेड़ हुई है आजमगढ़ में या मऊ में, जौनपुर का कोई है, उसको कहा इनामी अपराधी था, फरार था, मार दिया। अंधेर मचा हुआ है। ये अपने आप में पहली बार हो रहा। आरोप लगाने वाला ही जज भी है, वही सजा तय कर दे रहा, और वही जल्लाद भी है, वही सजा दे भी दे रहा। आरोप लगाने वाला भी वही, जज भी वही, जल्लाद भी वही। आप समझ सकते हैं कि जनता में कितनी बेचैनी है, लेकिन ये समय बताएगा। अभी इस पे कुछ कहना उचित नहीं है। अभी तो बस जो हो रहा है उसको देखते जाइए। ये कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं तमाम तरह के, लेकिन मैं समझता हूं कि भारतीय जनता पार्टी के भीतर भयंकर अंतरकला है। गांवों में, समाज में, सीधे साधे लोगों में एक आम बात कही जाती है, ए भैया जेकर निकम्मा पूत होलन सो तो उ अपन बाप दादा का बनावल संपत्तियों जोन बा तो उन बेच देलन सो। जेकर निकम्मा पूत होला उ अपन घर गृहस्थी बंधक रख देला, अपन बाप दादा का इज्जत मिट्टी में मिला देला। आज क्या हो रहा, आज देश के पैमाने पर आप देख लीजिए, बनाया तो कुछ नहीं, ताजमहल भी पचास साल के लिए रख दिया। क्या कहा जाए इसको? आपने रेल बेच दी, आप छह हवाई अड्डा प्राइवेट हाथों को सौंप दिए, डेढ़ सौ ट्रेनों को बेचने के लिए आपने तैयारी शुरू कर दी, बीएसएनएल का कबाड़ा निकल गया, एलआईसी का भट्ठा बैठ गया, उसका भी ग्यारह परसेंट शेयर बेचने की तैयारी है, अट्ठारह लाख बैंक कर्मचारी बेरोजगार हो रहे हैं, डाक एवं पोस्ट विभाग शून्य में चला गया।
बचा क्या है इस देश में? कल कारखाने बेचे जा रहे हैं, क्या बचेगा? सड़कें बेची जा रही हैं उन्हीं उद्योगपतियों को, उन्हीं चहेते उद्योगपतियों को, जिन चहेते उद्योगपतियों के हाथ में देश की संपूर्ण संपदा है। इस धरती के नीचे जो प्रकृति की देन है, इसके नीचे जल है, इसके नीचे तेल है, इसके नीचे तमाम तरह के हीरे, जवाहरात, पत्थर, जो कुछ भी इसके नीचे है, कोयला, इस सब पर किसका कब्जा है? इन्हीं बड़े उद्योगपतियों का। जल जीवन इनका। इस धरती के ऊपर जो कुछ है, कारखाने हैं, सारे कल कारखाने इन्हीं उद्योगपतियों के। अब क्या बाकी रह गया है इनके पास इस देश में? वो बाकी रह गया है भारत माता की धरती। और इस धरती को जिसका मालिक इस भारत मां का बेटा सपूत, जिसे किसान कहा जाता है, जो इस धरती को अपनी मां कहता है, आज उस धरती को भी उन्हीं अपने दो चहेते उद्योगपतियों को देने की प्रोग-, का प्रोग्राम है। किसान तो इसे नहीं स्वीकार कर रहा, अब किसान इसे कतई नहीं तैयार होगा। वो धरती को अपनी मां समझता है और अपनी मां का सौदा कभी किसान नहीं कर सकता। समस्या यह है कि इन लोगों को बात नहीं समझ में आती, और बात इसलिए नहीं समझ में आती कि कुछ हम, हम लोग नहीं देख पा रहे हैं। हमेशा कहा गया है कि भैया जकरा गोड़ में बेवाय ना फाटी वो दूसरा का पीर के ना समझी। आज खेतों में छुट्टा मवेशी फसलें चर रहे हैं, गरीबों के बच्चों के मुंह के नेवाले को ये आवारा मवेशी खा रहे हैं, लेकिन ये नहीं दिखाई देगा हमारे देश के, हमारे प्रदेश के रहनुमाओं को। और इसलिए नहीं दिखाई देगा कि इनको औलाद का दर्द ही नहीं है। भगवान की कुछ ऐसी लीला है कि ये बेऔलाद हैं, और जो बेऔलाद है वो औलाद का दर्द नहीं समझ सकता। ये परिस्थितियां हैं उत्तर प्रदेश की। आने वाले दिनों में आप देखिएगा समाज का हर वर्ग दुखी है। मजदूर जो असंगठित क्षेत्र के मजदूर हैं, उनकी दुर्दशा तो बयान नहीं की जा सकती। घूसखोरी और बेईमानी, छोटे-छोटे गांवों में गरीबों के मकान उजाड़े जा रहे हैं। आज भी गाजीपुर जनपद में दसदैया गांव है, कठौत, कठौत गांव सभा में आज बुलडोजर चल रहा। क्या है भाई, एक गरीब का मकान बना हुआ है। क्या हुआ उस गरीब के मकान को क्यों गिरा रहे हो बुलडोजर से? इसलिए कि गांव समाज में बनाया है। पूरा हिंदुस्तान, गांव का हिंदुस्तान गांव समाज में ही बसा हुआ है।
और गांव समाज में जब बसा हुआ है तो अपराध क्या है? अगर श्रेणी बत्तीस के लिए सुरक्षित जमीन हो, खलिहान के लिए सुरक्षित हो, चकरोट के लिए सुरक्षित हो, कंपोस्ट गार्ड के गड्ढे के लिए सुरक्षित हो, स्कूल के लिए सुरक्षित हो, ट्यूबवेल के लिए सुरक्षित हो, अगर कोई सुरक्षित जमीन है और उस पर किसी का अवैध कब्जा है तो निश्चित कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन बंजर भूमि पर, परती भूमि पर, गांव समाज की जमीन पर, अगर उस गांव का नागरिक जो इस भारत का नागरिक है, एक गरीब आदमी है, एक झोपड़ी डाल देता है, एक मकान बना लेता है, आप कहते हो कि हम मकान बना रहे हैं गरीबों का, आप उजाड़ रहे हो, उजाड़ रहे हो और इस उजाड़ने को अपनी उपलब्धि समझ रहे हो। और समय आएगा, जनता कापी जांचेगी, जिस दिन जनता कापी जांचेगी उस दिन पता चलेगा, आंधी मगरूर दरख्तों को पटक जाएगी, बस वही शाख बचेगी जो लचक जाएगी, और आसमां छूने का हो जाएगा खुद अंदाजा जब जमी पांव के नीचे से सरक जाएगी। वो वक्त आने वाला है,
वो वक्त यकीनन आने वाला है। ये तो बात हुई कि जिस तरीके से लोगों की समस्याओं की बात हो रही है, पर लगातार उत्तर प्रदेश सरकार जो है बदले की भावना पर भी काम कर रही है। हम लगातार देख रहे हैं Mukhtar Ansari हों चाहे तमाम लोग हों, सबको भूमाफिया करार दे दिया गया, सबको बाहुबली का लकब देते हुए नजर आ रहे हैं। आपके ऊपर भी और आपके परिवार के लोगों को भी और जो लोग आपके समर्थक हैं उन लोगों के ऊपर कार्रवाई करती हुई उत्तर प्रदेश सरकार नजर आ रही है। आखिरकार ये इतनी नफरत क्यों है Mukhtar Ansari के नाम से इस सरकार को?
देखिए, ये गांव में कहावत कही जाती है कि खिसियानी बिल्ली खंभा नोचे। ये अपनी पराजय का बदला ले रहे हैं। सरकार बन गई, मऊ की पराजय का बदला, गाजीपुर की पराजय का बदला, झंडा सारे हिंदुस्तान में गड़ जाता है, तो आखिर क्या बात है कि पूर्वांचल में वही झंडा उखड़ जाता है। ये बदला लिया जा रहा है। और मैं आपको बताऊं, किसी इमारत के गिरा देने से कोई कंगाल नहीं होता। असली पूंजी गरीबों के दिल में हमारी तस्वीर बसी हुई है। आप हमें माफिया कह लो, वो गरीब जिनके हम सहारा बनते हैं वो हमें अपना मसीहा मान के चलता है। हम उसके दुख दर्द में खड़े होते हैं। हम बिना मजहबो मिल्लत की परवाह किए, बिना जाति और बिना धर्म की पूछे, अगर कोई सताया हुआ इंसान आया तो इंसानियत के नाम पर उसके साथ खड़े होते हैं, उसका दर्द बांटने की कोशिश करते हैं, उसके आंसू पोंछते हैं। और यही वजह है कि नौ प्रतिशत की आबादी है अनुसु हमारे माइनॉरिटी के लोगों की, नौ प्रतिशत की आबादी है माइनॉरिटी की गाजीपुर जनपद में। आप गूगल खोल के देख लो। और सवा लाख वोट से पार्लियामेंट के चुनाव में इनके कद्दावर नेता मनोज सिन्हा को जो बहुत बड़ा नाम है राजनीति का, जो संचार मंत्री भी थे, रेल राज मंत्री भी थे, डाक एवं पोस्ट विभाग के भी मंत्री थे और मोदी जी के क्षेत्र के वो इंचार्ज हुआ करते थे, बीएचयू के प्रेसिडेंट रहे हैं, इसलिए बनारस के भी वो इंचार्ज हुआ करते थे। उनका पर्चा भरवाने उस समय राष्ट्रीय अध्यक्ष की हैसियत से अमित शाह गाजीपुर गए थे। उनके लिए वोट मांगने तीन बार प्रधानमंत्री गए थे और योगी जी और उनके पूरे मंत्रिमंडल के लोग वहां डेरा गिराए रहे। लेकिन गाजीपुर की जनता ने काफी जांच दिया तो सवा लाख वोटों से गाजीपुर की जनता ने उन्हें पराजित कर दिया। अब उस पराजय का बदला ले रहे हैं। आप बदला ले, समय आपका भी आने वाला है, परीक्षा फिर आपको भी देनी है। और उस परीक्षा में घबराहट इसी बात की है कि अब समय आ गया और फिर परिणाम कैसा आएगा। Mukhtar Ansari की आप बात करते हैं, पांच बार से निर्वाचित विधायक है और पंद्रह साल हो गया उनको जेल में गए। वो 24 अक्टूबर को, 24 अक्टूबर 2005 को एक मुकदमे में जेल में गए। 24 अक्टूबर 2005 को मऊ में एक दंगे में चौदह, चौदह अक्टूबर को दंगा हुआ था। उस दंगे के मामले में 17 अक्टूबर को एक एफआईआर लिखी गई। उसमें लिखा गया कि दंगे वाले दिन Mukhtar Ansari भी यहां थे और दंगे को बढ़ने में उन्होंने बढ़ावा दिया था। उनके ऊपर भी आरोप लगा दिए गए। दंगे में मारे गए एक व्यक्ति की हत्या का भी आरोप लगा दिया गया। उसी मुकदमे में चो-, अ, Mukhtar Ansari 24 अक्टूबर को, अ, वो जेल गए, 24 या 25 अक्टूबर को जेल गए। और 25 अक्टूबर 2005 से और आज 22 मार्च 2021 तक वो जेल में हैं, लगातार जेल में हैं। तीन चुनाव जेल से पर्चा भरे, जेल के सुपरिटेंडेंट के, के गवाही में, और वहीं पे चुनाव आयोग और उनका एजेंट पर्चा दाखिल कर दिया और एक दिन की पेरोल भी नहीं मिली और उसके बाद भी वो चुनाव जीतता रहा। उसको हराने मोदी जी भी गए, उसको हराने योगी जी भी गए और ये लोग खुद हार के चले आए। तो जिसको बार-बार हराते हैं वो 25 साल से जीत रहा है, तो अब माफिया है या मसीहा है? इसका दूसरा पहलू सुन लीजिए। योगी जी के विरुद्ध डेढ़ दर्जन मुकदमे, गंभीर धाराओं के मुकदमे, योगी जी के विरुद्ध उनके मंत्रिपरिषद में जो उप मुख्यमंत्री हैं मौर्य जी, उनके खिलाफ हत्या सहित गंभीर धाराओं के मुकदमे, पूरे उनके मंत्रिमंडल में और पूरे उनकी पार्टी में कई दर्जन लोग ऐसे हैं जिनके ऊपर गंभीर अपराधों के मुकदमे, हीनियस क्राइम के मुकदमे।
और बात सुनिए, ऐसा तो बेशर्म हमने दुनिया में नहीं देखा। हम अपनी कलम से, अपनी फाइल पे अपना मुकदमा वापस लेने का आदेश लिखते हैं और अपने आप को हम मिस्टर क्लीन घोषित करते हैं और आपके ऊपर झूठे मुकदमे लाद करके हम आपको माफिया बनाते हैं। यह तो एक अजीब मिसाल है। आप अपने मुकदमे वापस लेते हो, अपने मंत्रिपरिषद के सदस्यों के मुकदमे वापस लेते हो, तुम मिस्टर क्लीन हो। इसी पार्लियामेंट में भोंय भोंय रो रहे थे, मिस्टर क्लीन जेल गए थे। भूल नहीं रही है इस उत्तर प्रदेश की जनता, भूली नहीं है। वो जांचेगी कापी फिर पांच साल के बाद ही। बीच में तो आप अपनी रफ्तार में जैसे चल रहे हो चलो, आए तो लगा कि अरे बाप रे बाप, ये रामराज लाने लोग आ गए हैं। ये कैसा रामराज है भैया, कैसा रामराज है जिस रामराज में लड़की की आबरू भी लूट ली गई और लड़की के परिवार को बिना सूचित किए, बिना बताए, बिना उसकी मर्जी के आधी रात को तेल डाल करके उसकी लाश भी जला दी गई। माननीय उच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय हस्तक्षेप न किया होता क्या हशर हुआ होता उस केस का। पूरे उत्तर प्रदेश में जंगल राज है। हां जरूर, जब दबदबा आपने बना दिया है फोर्स के बल पर, तो विपक्षी पार्टियों के लोग भी वक्त का इंतजार कर रहे हैं और फोर्स के लोगों के लिए अच्छा अवसर है, वो धन उगाही कर रहे हैं और आपको कह रहे हैं साहब आपकी सरकार की जय हो रही है। काम क्या किया आपने कि जय होगी? बहन कुमारी मायावती जी जो बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, जब उनकी सरकार थी तो उन्होंने बुंदेलखंड में एक बांध बनवाया था और उस बांध को चौधरी चरण सिंह किसान नेता के नाम से संबद्ध किया था। उस बांध से वो बोर्ड तोड़ के हटा दिया गया और उस बांध का नए सिरे से उद्घाटन योगी आदित्यनाथ से करा दिया गया। तमाम अखिलेश यादव के मुख्यमंत्रित्व काल में बनी हुई योजनाओं को अपने नाम से जोड़ लिया गया। आपकी उपलब्धि सिर्फ यह है कि आप लोग नाम बदलने में विश्वास रखते हैं। कभी मुगल सराय स्टेशन का नाम नगर बदल करके दीनदयाल नगर कर देंगे, कभी इलाहाबाद का नाम बदल करके प्रयागराज स्टेशन प्रयागराज कर देंगे। अब तो हद हो गई, गुजरात में आ, सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम का स्टेडियम बदल करके माननीय महामहिम मोदी जी के नाम से कर दिया। नाम बदल के ने के स्पेशलिस्ट है। तो दूसरे का बबुआ खिलाने से आप बबुआ वाले नहीं कहे जाओगे। अपनी उपलब्धि बताओ, हाँ आपके खाते में उपलब्धि आएगी। आपने अपने विरोधियों का बदला लेने के लिए जिनसे आप डरते हो उनका घर गिराए, जिनसे आप डरते हो उससे भयभीत हो उसे झूठे मुकदमों में फंसाया, जिससे आप डरते हो आने वाले दिनों में जनता हिसाब लेगी, ठीक से हिसाब लेगी।
जनता हिसाब लेगी, ठीक से हिसाब लेगी। मैं आखिरी सवाल आपसे लेना चाहता हूं, क्योंकि 2022 चुनाव नज़दीक है और 2022 चुनाव से पहले पहले कई सारी गतिविधियां ऐसे हो रही हैं कि जैसे मानो सारी फसाद की जड़ मुस्लिम समाज हो, क्योंकि अभी हमने देखा कि किस तरीके से पानी पीने को लेकर के डासना में बवाल हुआ, फिर तमाम संगठन के लोग वहां खड़े होकर के मुस्लिम समुदाय के लोगों को गाली देते हुए नजर आए। साथ ही साथ जो बहुजन समाज पार्टी के विधायक हैं हाजी असलम चौधरी के धमकी दी कि उन्हें मार देंगे। किस तरीके से देखते हैं, क्योंकि अब अजानों से भी दिक्कतें शुरू हो गई हैं, क्योंकि पिछले साल भी ऐसा ही मामला गाजीपुर में आया था जिसे आपने तुरंत एक्शन लेकर के उसे खुलवाया था।
देखिए, ये बड़ा संवेदनशील सवाल है, इस पर मेरी सोच थोड़ा सा भिन्न है। सिर्फ मुसलमानों के ऊपर ऐसा हो रहा है, ये अर्ध सत्य है। पूरा सत्य ये है कि समाज के हर दबे कुचले गरीब और बेसहारा लोगों पर इस तरह का अत्याचार हो रहा है, उसमें मुसलमानों का मामला हाईलाइट ज्यादा किया जा रहा ताकि उनको राजनीतिक फायदा पहुंचे, वो ये कह सकें कि देखिए हम सबको नहीं सता रहे, हम तो सिर्फ इनको सता रहे हैं। ऐसा है नहीं। आज हमने बताया दस दैया में जो मकान गिर रहा है वो गरीब लोगों का घर है, वो मुसलमान एक को नहीं है, वो गांव में एक को मुसलमान नहीं है। न जाने किस कौन बचा है। एक जाति विशेष को छोड़कर जिसे संरक्षण प्रदान कर रही है ये सरकार, उनके बड़े से बड़े अपराधी ब्रजेश सिंह बैठे हुए हैं बनारस की जेल में सरकारी मेहमान बनकर के, उनके खिलाफ मुकदमा है। Mukhtar Ansari के विरुद्ध जो साजिश रची जा रही है उसकी बुनियाद में यह है कि मुख्तार उस घटना में घायल हुआ था, आठ लोगों को गोलियां लगी थी, तीन लोग उस घटना में मारे गए थे। वादी मुकदमा के हैसियत से मुख्तार की गवाही होनी है। अगर मुख्तार गवाही कर देगा तो वो ब्रजेश सिंह जो चहेता है इन लोगों का, उसका सितारा गर्दिश में हो जाएगा। इसलिए Mukhtar Ansari को जुडिशियल कस्टडी में हो, पुलिस अभिरक्षा में हो, यात्रा के दौरान रास्ते में हो, किसी भी तरह से इन केन प्रकारेन, इससे पहले भी प्रयास किया गया है। गाजीपुर जेल में बंद थे तो बम से उड़ाने की कोशिश हुई और जिसके घर में बम बनाया जा रहा था उसका घर ही उड़ गया, ऊपर वाले की कृपा। और जो बम बना रहा था उसके चिथड़े चिथड़े हो गए, जो बनवा रहा था वो पकड़े गए, मुकदमे हुए, जेल गए। उसके बाद आगरा जेल में जब थे तो वहां भी इन लोगों ने उनको मारने के लिए बिहार से दुर्दांत अपराधी लंबू शर्मा को हायर किया। वो आया, करोड़ों का सौदा हुआ और उसने टिफिन में बम रख के सोचा था कि इनको दे देंगे और इनका काम तमाम कर देंगे, लेकिन मारने से, मारने वाले से बढ़कर है बचाने वाला।
दिल्ली पुलिस उस लंबू शर्मा का पीछा कर रही थी नक्सलाइटों को बारूद सप्लाई करने के किसी मामले में, और वो उसकी कॉल सुन रही थी और उसने कहीं से जो बारूद मंगाया था आगरा में इनका खात्मा करने के लिए, दिल्ली पुलिस ने नक्सलाइटों को सप्लाई जा रही है इस भरम में पकड़ लिया। और पकड़ लिया, जब पूछताछ की तो दिल्ली के क्राइम ब्रांच को पता चला कि अरे ये तो उस घटना के साथ ही साथ यहां भी एक बड़ी घटना करने जा रहा था। वो पकड़ा गया, जेल गया। वो आदमी बिहार में कोर्ट के परिसर में हत्या करके भागा था जेल से। वहां भी उसके ऊपर मुकदमा चला, उसको फांसी की सजा हो गई लंबू शर्मा को। मुख्तार को मारने की एक दो कोशिश हुई है, बांदा जेल में जहर दे दिया गया था, लेकिन वही मारने वाले से बढ़कर है बचाने वाला। वो खबर आपके चैनल पे सबसे पहले चली थी, हम लोगों को भी पता नहीं था। जब वो बेहोश हालत में थे और वहां के डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने उनको उसी बेहोशी की हालत में पीजीआई लखनऊ भेज के भर्ती कराया, जब वो होश में आए जान बच सकी। अब आज परेशान है कि पंजाब जेल में क्यों रहेंगे, उत्तर प्रदेश जेल लाना है। रोज अखबारों में, रोज खबरों में क्या आ रहा, साफ कहा जा रहा, ऐसा तो दुनिया में मिसाल नहीं मिलेगी कि एक सरकार प्रायोजित एक व्यक्ति की हत्या का पूरा षड्यंत्र तैयार है। अब चाहते यह हैं कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय से भी उनके डेथ वारंट पे दस्तखत करा ले। मामला सब जुडिश है, ज्यादा बोलना उचित नहीं है। सुप्रीम कोर्ट में बहस हो चुकी है, निर्णय आना है, निर्णय आने दीजिए। हम लोग जो भी निर्णय आएगा, हम लोग कानून में विश्वास करते हैं, संविधान को मानते हैं, उसके अनुरूप हम अपनी कार्रवाई करेंगे।
लगातार जिस तरह से Mukhtar Ansari को टारगेट किया जा रहा है, जिस तरीके से उत्तर प्रदेश की सियासत हो चुकी है, वो कहीं ना कहीं ये दर्शाती है कि सिर्फ बदले की राजनीति में सब कुछ तबाह कर देना चाहती है उत्तर प्रदेश की सरकार।